C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय ग्यारह। Parimap aur Kshetraphal. पृष्ठ दो सौ उनतीस। ग्यारह दशमलव चार। एक Tribhuj का Kshetraphal. एक माली पूरे तिकोने पार्क पर घास लगाने का व्यय जानना चाहता है। इस स्थिति में हमें त्रिभुजाकार क्षेत्र का Kshetraphal ज्ञात करने की आवश्यकता है। आइए एक Tribhuj के Kshetraphal को प्राप्त करने की विधि ज्ञात करें। कागज के एक टुकड़े पर एक विषमबाहु Tribhuj बनाइए। इस Tribhuj को काट लीजिए। इस Tribhuj को दूसरे कागज के टुकड़े पर रखिए और समान माप का एक और Tribhuj काटिए। इस प्रकार अब आपके पास समान माप के दो विषमबाहु Tribhuj हैं। क्या दोनों Tribhuj Sarwangsam हैं? एक Tribhuj को दूसरे पर रखिए जिससे वे एक दूसरे को पूर्ण रूप से ढक लें। आप दोनों में से एक Tribhuj को घुमा भी सकते हैं। अब दोनों त्रिभुजों को इस प्रकार आपस में रखिए जिससे उनकी संगत भुजाओं का एक युग्म आपस में मिल जाएं, जैसा आकृति ग्यारह दशमलव एक चार में दिखाया गया है। आकृति ग्यारह दशमलव एक चार। यहाँ दो Tribhuj ए बी सी और डी ई एफ दिए गए हैं, जिन्हें मिलाकर हमें Samantar Chaturbhuj ए एफ डी सी प्राप्त हुआ है। क्या इस प्रकार से बनी आकृति एक Samantar Chaturbhuj है? प्रत्येक Tribhuj के Kshetraphal की तुलना Samantar Chaturbhuj के Kshetraphal से कीजिए। त्रिभुजों के aadhar तथा Unchai की तुलना Samantar Chaturbhuj के aadhar तथा Unchai से कीजिए। आप देखेंगे कि दोनों त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का योगफल Samantar Chaturbhuj के Kshetraphal के बराबर है। Tribhuj का aadhar और Unchai क्रमशः Samantar Chaturbhuj के aadhar और Unchai के बराबर है।
प्रत्येक Tribhuj का Kshetraphal बराबर एक बटा दो गुणा Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बराबर एक बटा दो गुणा आधार गुणा ऊंचाई, क्योंकि Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बराबर आधार गुणा ऊंचाई बराबर एक बटा दो कोष्ठकों में बी गुणा एच या एक बटा दो बी एच संक्षेप में। पृष्ठ 230। इन्हें कीजिए। एक, ऊपर दिए गए क्रियाकलापों को अलग-अलग प्रकार के Tribhuj लेकर कीजिए। दो, अलग-अलग प्रकार के Samantar Chaturbhuj लीजिए। प्रत्येक Samantar Chaturbhuj को दो त्रिभुजों में एक विकर्ण के अनुदिश काटिए। क्या ये Tribhuj Sarwangsam हैं? आकृति ग्यारह दशमलव एक पाँच में सभी Tribhuj आधार AB बराबर 6 सेंटीमीटर पर स्थित हैं। आधार AB पर प्रत्येक Tribhuj की संगत ऊंचाई के बारे में आप क्या कह सकते हैं? क्या हम कह सकते हैं कि सभी त्रिभुजों का Kshetraphal बराबर है? हाँ। क्या Tribhuj Sarwangsam हैं? नहीं। हम निष्कर्ष निकालते हैं कि सभी Sarwangsam त्रिभुजों का Kshetraphal बराबर होता है, लेकिन यह आवश्यक नहीं है कि वे Tribhuj जिनका Kshetraphal बराबर होता है वे Sarwangsam हैं। आधार 6 सेंटीमीटर वाले एक अधिक कोण यानी ऑब्ट्यूस एंगल्ड ट्रायंगल Tribhuj ABC पर विचार करते हैं। आकृति ग्यारह दशमलव एक छह। आकृति ग्यारह दशमलव एक छह। यहाँ एक Tribhuj ADC दिया गया है जिसमें BC बराबर 6 सेंटीमीटर और AD बराबर 4 सेंटीमीटर है। इसकी ऊंचाई AD शीर्ष A से DC पर लंब है, जो Tribhuj के बाह्य स्थित है। क्या आप इस Tribhuj का Kshetraphal ज्ञात कर सकते हैं? उदाहरण 6। एक Samantar Chaturbhuj की एक भुजा और संगत ऊंचाई क्रमशः 4 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर है। Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव एक सात। यहाँ एक Samantar Chaturbhuj दिया गया है जिसमें आधार बराबर 4 सेंटीमीटर और लंब बराबर 3 सेंटीमीटर है।
हल। आधार की Lambai दी गई है b बराबर चार सेंटीमीटर, ऊंचाई h बराबर तीन सेंटीमीटर। Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बराबर b गुणा h बराबर चार सेंटीमीटर गुणा तीन सेंटीमीटर बराबर बारह Varg सेंटीमीटर। उदाहरण सात। यदि एक Samantar Chaturbhuj आकृति ग्यारह दशमलव एक आठ का Kshetraphal चौबीस Varg सेंटीमीटर और आधार चार सेंटीमीटर हो तो ऊंचाई x ज्ञात कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव एक आठ, यहाँ एक Samantar Chaturbhuj दिया गया है जिसमें आधार बराबर चार सेंटीमीटर और लंब बराबर x है। हल। Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बराबर b गुणा h, इसलिए चौबीस बराबर चार गुणा x या चौबीस बटा चार बराबर x या x बराबर छह सेंटीमीटर। इस प्रकार Samantar Chaturbhuj की ऊंचाई छह सेंटीमीटर है। पृष्ठ दो सौ इकतीस। उदाहरण आठ। Samantar Chaturbhuj ABCD की दो भुजाओं की लंबाइयां छह सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर हैं। आधार CD की संगत ऊंचाई तीन सेंटीमीटर है। आकृति ग्यारह दशमलव एक नौ। ज्ञात कीजिए। एक, Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal। दो, आधार AD की संगत ऊंचाई। आकृति ग्यारह दशमलव एक नौ। यहाँ एक Samantar Chaturbhuj ABCD दिया गया है जिसमें AD बराबर चार सेंटीमीटर, DC बराबर छह सेंटीमीटर, एक लंब छह सेंटीमीटर का है, दूसरा लंब x दिया गया है। हल। एक, Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बराबर b गुणा h बराबर छह सेंटीमीटर गुणा तीन सेंटीमीटर बराबर अठारह Varg सेंटीमीटर। दो, आधार b बराबर चार सेंटीमीटर, ऊंचाई बराबर x, मान लीजिए Kshetraphal बराबर अठारह Varg सेंटीमीटर। Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal बराबर b गुणा x, अठारह बराबर चार गुणा x, अठारह बटा चार बराबर x, इसलिए x बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर। इस प्रकार आधार AD की संगत ऊंचाई चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर है।
उदाहरण नौ। निम्न त्रिभुजों का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव दो शून्य। एक, यहाँ Tribhuj PQR दिया गया है जिसमें PS बराबर दो सेंटीमीटर और SR बराबर चार सेंटीमीटर है। दो, यहाँ Tribhuj LMN दिया गया है जिसको आगे बढ़ाकर बिंदु O और बिंदु L तक किया गया है। MN बराबर तीन सेंटीमीटर और LO बराबर दो सेंटीमीटर है। हल। एक, Tribhuj का Kshetraphal बराबर एक बटा दो बी एच बराबर एक बटा दो गुणा क्यू आर गुणा पी एस बराबर एक बटा दो गुणा चार सेंटीमीटर गुणा दो सेंटीमीटर बराबर चार Varg सेंटीमीटर। दो, Tribhuj का Kshetraphal बराबर एक बटा दो बी एच बराबर एक बटा दो गुणा एम एन गुणा एल ओ बराबर एक बटा दो गुणा तीन सेंटीमीटर गुणा दो सेंटीमीटर बराबर तीन Varg सेंटीमीटर। उदाहरण दस। बी सी ज्ञात कीजिए यदि Tribhuj ए बी सी का Kshetraphal 36 Varg सेंटीमीटर और ऊंचाई ए डी तीन सेंटीमीटर है। आकृति ग्यारह दशमलव दो एक। पृष्ठ दो सौ बत्तीस। आकृति ग्यारह दशमलव दो एक। यहाँ Tribhuj ए बी सी दिया गया है जिसमें लंब तीन सेंटीमीटर है। हल। ऊंचाई बराबर तीन सेंटीमीटर, Kshetraphal बराबर छत्तीस Varg सेंटीमीटर। Tribhuj ए बी सी का Kshetraphal बराबर एक बटा दो बी एच या छत्तीस बराबर एक बटा दो गुणा बी गुणा तीन। बी बराबर छत्तीस गुणा दो बटा तीन बराबर चौबीस सेंटीमीटर। इसलिए बी सी बराबर चौबीस सेंटीमीटर। उदाहरण ग्यारह। Tribhuj पी क्यू आर में पी आर बराबर आठ सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर चार सेंटीमीटर और पी एल बराबर पाँच सेंटीमीटर। आकृति ग्यारह दशमलव दो दो। यहाँ Tribhuj पी क्यू आर दिया गया है जिसको आगे बढ़ाकर बिंदु एल और बिंदु पी तक किया गया है। क्यू आर बराबर चार सेंटीमीटर, एम आर बराबर आठ सेंटीमीटर और पी एल बराबर पाँच सेंटीमीटर है। ज्ञात कीजिए। एक, Tribhuj पी क्यू आर का Kshetraphal. दो, क्यू एम।
हल। एक, आधार बराबर चार सेंटीमीटर, ऊंचाई बराबर पाँच सेंटीमीटर, Tribhuj का Kshetraphal बराबर एक बटा दो बी एच बराबर एक बटा दो गुणा चार सेंटीमीटर गुणा पाँच सेंटीमीटर बराबर दस Varg सेंटीमीटर। दो, आधार बराबर आठ सेंटीमीटर, ऊंचाई बराबर डैश, Kshetraphal बराबर दस Varg सेंटीमीटर। Tribhuj का Kshetraphal बराबर एक बटा दो गुणा बी गुणा एच अर्थात दस बराबर एक बटा दो गुणा आठ गुणा एच। एच बराबर दस बटा चार बराबर पाँच बटा दो बराबर दो दशमलव पाँच। इसलिए क्यू एम बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। प्रश्नावली ग्यारह दशमलव दो। एक, निम्न में प्रत्येक Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। यहाँ ए से ई तक पाँच अलग-अलग Samantar Chaturbhuj दिए गए हैं। ए आधार बराबर सात सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर चार सेंटीमीटर। बी आधार बराबर पाँच सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर तीन सेंटीमीटर। सी आधार बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर। डी आधार बराबर चार दशमलव आठ सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर पाँच सेंटीमीटर। ई आधार बराबर दो सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर चार दशमलव चार सेंटीमीटर। पृष्ठ दो सौ तैंतीस। दो, निम्न में प्रत्येक Tribhuj का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। यहाँ चार Tribhuj दिए गए हैं। ए आधार बराबर चार सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर तीन सेंटीमीटर। बी आधार बराबर पाँच सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर तीन दशमलव दो सेंटीमीटर। सी आधार बराबर तीन सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर चार सेंटीमीटर। डी आधार बराबर तीन सेंटीमीटर और ऊंचाई बराबर दो सेंटीमीटर। तीन, रिक्त स्थान का मान ज्ञात कीजिए। क्रम संख्या, आधार, ऊंचाई, Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal. ए बीस सेंटीमीटर डैश दो सौ छियालीस Varg सेंटीमीटर। बी डैश पंद्रह सेंटीमीटर एक सौ चौवन दशमलव पाँच Varg सेंटीमीटर। सी डैश आठ दशमलव चार सेंटीमीटर, अड़तालीस दशमलव सात दो Varg सेंटीमीटर। डी पंद्रह दशमलव छह सेंटीमीटर डैश सोलह दशमलव तीन आठ Varg सेंटीमीटर। चार। रिक्त स्थानों का मान ज्ञात कीजिए। आधार, ऊंचाई, Tribhuj का Kshetraphal पंद्रह सेंटीमीटर डैश सत्तासी Varg सेंटीमीटर डैश इकतीस दशमलव चार मिलीमीटर एक हजार दो सौ छप्पन Varg मिलीमीटर बाईस सेंटीमीटर डैश एक सौ सत्तर दशमलव पाँच Varg सेंटीमीटर। पाँच। पी क्यू आर एस एक Samantar Chaturbhuj है। आकृति ग्यारह दशमलव दो तीन। क्यू एम शीर्ष क्यू से एस आर तक की ऊंचाई तथा क्यू एन शीर्ष क्यू से पी एस तक की ऊंचाई है। यदि एस आर बराबर बारह सेंटीमीटर और क्यू एम बराबर सात दशमलव छह सेंटीमीटर है तो ज्ञात कीजिए ए Samantar Chaturbhuj पी क्यू आर एस का Kshetraphal, बी क्यू एन यदि पी एस बराबर आठ सेंटीमीटर है। आकृति ग्यारह दशमलव दो तीन। यहाँ एक Samantar Chaturbhuj पी क्यू आर एस दिया गया है जिसमें क्यू एम बराबर सात दशमलव छह सेंटीमीटर और क्यू एन दो लंब हैं। छह। डी एल और बी एम Samantar Chaturbhuj ए बी सी डी की क्रमशः भुजाएं ए बी और ए डी पर लंब हैं। आकृति ग्यारह दशमलव दो चार। यदि Samantar Chaturbhuj का Kshetraphal एक हजार चार सौ सत्तर Varg सेंटीमीटर है, ए बी बराबर पैंतीस सेंटीमीटर और ए डी बराबर उनचास सेंटीमीटर है, तो बी एम तथा डी एल की Lambai ज्ञात कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव दो चार। यहाँ एक Samantar Chaturbhuj ए बी सी डी दिया गया है जिसमें डी एल और बी एम दो लंब हैं।
सात। Tribhuj ABC ए पर समकोण है, आकृति ग्यारह दशमलव दो पाँच, और AD भुजा BC पर लंब है। यदि AB बराबर पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर तेरह सेंटीमीटर और AC बराबर बारह सेंटीमीटर है तो Tribhuj ABC का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। AD की Lambai भी ज्ञात कीजिए। आकृति ग्यारह दशमलव दो पाँच। यहाँ एक Tribhuj ABC दिया गया है जिसमें AB बराबर पाँच सेंटीमीटर, BC बराबर तेरह सेंटीमीटर और AC बराबर बारह सेंटीमीटर है। AD इसका लंब है। पृष्ठ दो सौ चौंतीस। आठ। Tribhuj ABC समद्विबाहु Tribhuj है जिसमें AB बराबर AC बराबर सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर और BC बराबर नौ सेंटीमीटर है। आकृति ग्यारह दशमलव दो छह। ए से BC तक की ऊंचाई AD छह सेंटीमीटर है। Tribhuj ABC का Kshetraphal ज्ञात कीजिए। C से AB तक की ऊंचाई अर्थात CE क्या होगी? आकृति ग्यारह दशमलव दो छह। यहाँ एक Tribhuj ABC दिया गया है जिसमें AB बराबर सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर, AC बराबर सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर, DC बराबर नौ सेंटीमीटर, AD बराबर छह सेंटीमीटर है। EC और AD इसके दो लंब हैं। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।